पर। और आपसे बता दें, जो अभ्यर्थी bpsc के शिक्षक भर्ती में एग्जाम देने वाले हैं वो ये सोच रहे हैं कि कहीं से क्वेश्चन आउट हो जाएगा या कहीं से मुझे क्वेश्चन मिल जाएगा, लगातार किसी अभ्यर्थी को कॉल कर रहे हैं तो वो अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। उस समय में आप एक क्वेश्चन जरूर रिवाइज कर लें, वह आपको काम देगा। संपूर्ण जानकारी लेंगे नवीन सर से कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। मात्र बारह घंटा जो समय है। सर आपका स्वागत है Exam Tour.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
अभ्यर्थी के पास अब समय नहीं है, अंतिम समय है। जो अभ्यर्थी ये सोचते हैं कि जो अंतिम समय है सोएंगे नहीं, केवल बैठ के पढ़ लेंगे, एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं उससे पहले सोचते हैं आधा घंटा और पढ़ के जाएं, इसके इस दौरान लेट हो जाता है, समस्या हो जाता है। और एक प्रकार के अभ्यर्थी होते हैं लगातार कॉल करते हैं, कोई जुगाड़ है, थोड़ा सा जुगाड़ मिल जाता तो ठीक रहता। इस पर आप क्या कहिएगा?
एक्चुअली मैं इस बात को ऐसे समझना होगा कि BPSC चेयरमैन अतुल प्रसाद सर जब से bpsc में आए हैं रेडिकल चेंजेज किए हैं, आप भी समझते हैं इस बात को, और पत्ता तक नहीं हिलने वाली स्थिति पैदा कर दिए हैं।
जी जी। जी।
आप देख लीजिए पिछले छः महीने का इतिहास उल्टा करके bpsc का देख लीजिए कितना बड़ा बदलाव किए हैं। और हमको लगता है कि एक इतिहास बना करके इस मामले में जाने वाले हैं, ऐसा दृढ़ प्रतिज्ञा आदमी है ये।
जी।
तो इसलिए करके जो भी अभ्यर्थी के मन में थोड़ा भी इस तरह का कन्फ्यूजन होगा तो निसंदेह आप इस कन्फ्यूजन को आप दूर कर लें और एकदम किसी भी इस तरह का सेटिंग गेटिंग इस तरह की परेशानियों में आप ना पड़ें, सिर्फ नुकसान होगा, फायदा उससे कुछ नहीं होने वाला है।
चार लाख पांच लाख वाला कुछ नहीं है। जी
इस बात को आप समझ लें। इतने दिन जो आप लगातार मेहनत किए हैं वही काम करेगा, बाकी कुछ भी काम इसमें नहीं करेगा।
सर, जो अभ्यर्थी सेट प्रैक्टिस करते हैं उसमें क्या करते हैं, जो प्रश्न नहीं बनता है वहां पे स्टार लगा लेते हैं या उसको गोला कर लेते हैं। उसको यदि रिवाइज कर रहे हैं, हर सेट में जो पांच दस प्रश्न है यदि रिवाइज करें, पचास साठ सेट को रिवाइज कर लेते हैं तो पांच पांच प्रश्न रिवाइज करने पड़ेगा, वह कितना कारगर होगा?
नहीं, कारगर तो लास्ट मोमेंट में वही सब चीज होना है। अब जैसे कोई बच्चे अगर 120 क्वेश्चन का सेट बनाए हैं तो उससे 30-40 क्वेश्चन गलत हुआ ही होगा।
जी जी। जी।
तो लास्ट मोमेंट में अगर वो चिन्हित करके रखें तो जो क्वेश्चन ऑलरेडी जान रहे हैं उस पर टाइम वेस्ट क्यों करेंगे, तो वही 30-40 क्वेश्चन जो नहीं बना है लास्ट मोमेंट में उसका रिवीजन करके जाएं।
जी।
नोट्स वगैरह सब चीज रिवीजन कर ही रहे होंगे जो खुद से बनाए होंगे, और S C R T, N C E R T जो भी बातें होगी, अब कुछ भी काम नहीं करना है, क्योंकि अब चौबीस घंटा से भी कम समय बचा हुआ है।
जी।
तो स्वाभाविक है कि इतने कम समय जो बचे हुए हैं तो आपको तो आधा समय लग जाएगा कि सेंटर खोज रहे हैं या हमको सेंटर पर पहुंचना है या होटल में रहने की व्यवस्थाएं या जहां पर भी सेंटर पड़ा होगा उस समय वहां पर भी देखेंगे।
जी।
अभी एक्स्ट्रा परेशानी स्टूडेंट को हो रही है कि बहुत जगह होटल नहीं मिल पा रहा है, तो कैसे एडजस्ट करेंगे, ये चुनौती अभी उनके पास ज्यादा है। लेकिन इन सब चुनौतियों से जब bpsc के द्वारा उत्पन्न किया हुआ इतनी चुनौतियों का वो सामना कर लिए जो कि साइकोलो साइकोलॉजिकल प्रेशर देने के लिए काफी था, तो ये छोटी मोटी चुनौतियां अब बाज नहीं आएंगी। अब समय आ गया है कि इस चुनौतियों से थोड़ा सा ऊपर उठ करके अपना बेस्ट परफॉर्मेंस एग्जामिनेशन हॉल में कैसे दें, क्योंकि ये जो दो घंटे का समय होगा ना एग्जाम का, 120 मिनट का समय, ये इतने दिन का मेहनत का वो प्रतिफल वही दो घंटा देगा। इसलिए उस दो घंटे में मन स्थिति आपकी क्या रहती है, यही निर्णायक आपके लिए सिद्ध होगा। वहां कंट्रोल थोड़ा दिमाग से हटा, उसके वजह से दो ही क्वेश्चन आप एक्स्ट्रा गलत कर दिए तो हो सकता है कि वही दौड़ से बाहर करने के लिए आपका काफी होगा। तो मन पर कंट्रोल, दिमाग पर कंट्रोल और कूल रहना, ये मेन लक्ष्य आपका होना चाहिए, क्योंकि आप लास्ट मोमेंट में नया पढ़ के ही क्या कर लेंगे। तो जो आप पढ़ाई किए हुए हैं फास्ट रिवीजन उसका करें, नया चीज पढ़ने से बचें और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस एग्जामिनेशन हॉल में दें। यही रणनीति आपकी होनी चाहिए।
सर लास्ट प्रश्न होगा, करंट अफेयर और स्टैटिक को यदि रिवाइज कर लेते हैं, मैथ्स और रीजनिंग का जो फॉर्मूला होता है उसको रिवाइज कर लेंगे तो उनका 10 अंक बढ़ सकता है। अभी भी
रिवीजन तो लगातार कर ही रहे होंगे, इस पर मेरी टिप्पणी नहीं होगी।
जी।
मेरी टिप्पणी होगी कि 120 मिनट का आपको समय मिलना है एग्जामिनेशन हॉल में। टाइम मैनेजमेंट अभी भी बहुत स्टूडेंट के साथ बड़ा इशू है, क्योंकि हम जब भी यहाँ टेस्ट लेते थे तो कम से कम 30 से 40% गर्ल्स कैंडिडेट खास करके टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाती थी।
जी।
दो घंटा का समय उनके लिए कम पड़ जाता था, कम पड़ जाता था।
कम पड़ जाता
इसलिए 120 मिनट में उनको खास करके जीएस सेक्शन से समय बचा करके मैथ रीजनिंग के लिए समय उनको निकालना होगा। और 10 मिनट बिफोर एक बार लास्ट मोमेंट में OMR अपना रिवीजन कर लें कि सही से भरे हैं कि नहीं भरे हैं, और पूरा क्वेश्चन आप सही से रंगे हैं कि नहीं रंगे हैं, इस सबको। और कोई तरह का हड़बड़ाहट एग्जामिनेशन हॉल में नहीं होना चाहिए, नहीं तो कब बी के बदला सी रंग देते हैं। और मेरे पास भी यहाँ टेस्ट लेते थे, बहुत बच्चे दावा ठोकने के लिए आते थे कि मेरा गलती कैसे हो गया, हम तो ये आंसर दिए हुए हैं। जब उनको OMR दिखाते थे तब पता चलता था कि कब बी के बदला सी रंग दिए हैं, पता ही नहीं चलता है। तो ये एग्जामिनेशन हॉल में गलतियां होती है। कई बार आप छात्रों को देखेंगे कि जब एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलेंगे तो जाके कहेंगे अरे इसका आंसर हम ये मार दिए, हमको पता ही नहीं चला, ये तो हम जान रहे थे, तो ये जानबूझ के कैसे आप गलती कर बैठे।
प्रश्न में नहीं था।
तो इस तरह की गलतियां का कोई भी आपका एडजस्ट होने की संभावना नहीं है, यही गलतियां आपको दौड़ से बाहर करती है। तो इस बात को समझना है। इसलिए एग्जामिनेशन हॉल में अपना बेस्ट से बेस्ट देंगे, जो जान रहे हैं पहले उसको बनाएं, और जहां 50-50 है उसके बाद बनाएं, और जो बाकी बचा हुआ है वो पूरा का पूरा एक हिसाब से आप रंगें, बी सी डी जो ऑप्शन आपको रंगना है, ये रणनीति पर आप काम करेंगे तो 5 नंबर 10 नंबर आप बढ़ा पाएंगे। तो यही छोटी छोटी रणनीति हम हमको लगता है कि आपको सफलता दिलाएगी। बाकी हर इस उलझलुल चीज से आप बचें जो आपको डिस्ट्रैक्ट करेगा।
सर समस्या क्या होता है, अभ्यर्थी देखते हैं आसान क्वेश्चन जो होता है, क्वेश्चन पढ़ते नहीं, डायरेक्ट आंसर मार देते हैं, वहां गलती हो जाता है। प्रश्न में रहता है इसमें से कौन नहीं होगा, उसमें से आंसर कर देते हैं, मिलान करने वाला। और एक समस्या सर आता है OMR रिजेक्ट को लेकर, तो OMR रिजेक्ट ना हो इसको लेकर किन बात पर ध्यान दे और कैसे प्रश्न को साधारण तरीका से ध्यानपूर्वक पढ़े, कहीं टेंशन ना ले।
नहीं, इस चीज पर तो बिल्कुल ध्यान देना है कि टिक मारना है, जल्दी जल्दी बनाना है, सही है, लेकिन इतना भी जल्दी बनाने का प्रयास नहीं करना है कि हम चारों ऑप्शन पूरा का पूरा नहीं पढ़े और फिर हम उसको मैं टिक मार दी।
जी।
क्योंकि एक उदाहरण है उस समय जैसे कि भारत का उपराष्ट्रपति एक था कि के आर नारायण के आर नारायणन दूसरा ऑप्शन, इसी तरह का ऑप्शन। तो फट से के आर नारायण आ, आ, मारते गए, टिक आगे बढ़ते गए।
बढ़ते गए।
के आर नारायणन दूसरा ऑप्शन था, वो ना लास्ट में वो देख नहीं पाए। तो इस तरह की गलतियां होती है। कई बार क्या होगा कि कुछ इस तरह के भी प्रश्न होंगे कि इंग्लिश का मीनिंग अलग निकल रहा है, हिंदी का मीनिंग अलग निकल रहा है। कुछ ऐसे साइंस में वर्ड होते हैं कि आपका स्पष्टता सही से नहीं हो पाएगा कि जैसे थायराइड ग्रंथि है, उसको हिंदी में लिखा रहा था अबटू ग्रंथि। अब आप अबटू ग्रंथि क्या है, आप परेशान हैं, लेकिन तुरंत आप इंग्लिश मीनिंग का उसका देखें तो आपका बात क्लियर हो जाएगा। कई बार और लास्ट में क्या होता है कि इंग्लिश मीनिंग ही आपका मान्य होता है, तो इस बात को भी देखना है।
मान्य होता है।
तो कई बार थोड़ा भी अगर उलझन लगे हिंदी के प्रश्न में तो आप तुरंत उसका इंग्लिश मीनिंग देखिए और वहां से सुलझने का प्रयास कीजिए। और एक आध क्वेश्चन ऐसा होता ही है और यही एक आध क्वेश्चन आपको भीड़ से भी अलग कर सकता है, इसलिए इन बातों पर भी ध्यान निश्चित रूप से देना चाहिए।
ओएमआर रिजेक्ट ना हो इसके लिए क्या?
ओएमआर रिजेक्ट ना हो इसके लिए, हालांकि इस बार आप देखेंगे जो, जो उसका स्पेसिमेन कॉपी दिया गया है, बहुत कम कॉलम को भरना है। तो जैसे ऊपर में क्वेश्चन बुकलेट नंबर है, एकदम सही से भरें। फिर ओ एम आर में दिया हुआ स्कैन करने का तो वहां तो मतलब नहीं है। नेम कैपिटल लेटर में है तो कैपिटल लेटर में ही भरें, आपका सिग्नेचर नहीं कर रहा है कि कैपिटल स्मॉल मिला करके आप करें। नीचे में आपको हिंदी में सिग्नेचर कर रहा है, इंग्लिश में सिग्नेचर कर रहा है, हड़बड़ाहट में हिंदी में इंग्लिश, इंग्लिश में हिंदी ना करें। नीचे में बगल कोना में इन्विजिलेटर का दिया हुआ है, फट से अपना ही सिग्नेचर ना मार दें। दो चार परसेंट बच्चे होते हैं कि जो इस तरह की गलतियां करते हैं, इसलिए एक मिनट दो मिनट टाइम ज्यादा लग जाए कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आपको ओ एम आर ही बेहतर तरीके से भरना है, नहीं तो एक सौ बीस में एक सौ बीस सही क्यों ना कर दें, आपको दौड़ से बाहर वही ओ एम आर आपको कर देगा।
सब लोग पढ़ लिए, तैयारी भी कर लिए, सब कुछ हो गया। अब आपका संदेश क्या होगा उन अभ्यर्थियों को जो यहाँ से पढ़ के जा रहे हैं या कहीं के भी अभ्यर्थियों शिक्षक भर्ती का एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए क्या संदेश?
संदेश यही होगा कि मेहनत जिंदाबाद, क्योंकि तुक्का काम नहीं करेगा, चेयरमैन सर भी बोले हैं।
जी।
इसलिए इतने दिन जो मेहनत किए होंगे और जो बच्चे डिजर्व करते हैं तो निश्चित रूप से उनका रिजल्ट होगा। और आपकी गलती के कारण आप दौड़ से ना बाहर हो, इस बात का ध्यान जरूर रखना है सबको। इसलिए खूब अच्छे से जाइए और अपना बेस्ट दीजिए और निश्चित रूप से आपके साथ बेहतर होगा।
सर, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत।